अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब?
वालेकुम अस्सलाम, शुक्र अल्लाह का सर, आप सुनाएं।
माशाअल्लाह सब ठीक ठाक है। अच्छा, हम ना एक दो मिनट वेट कर लेते हैं ताकि स्टूडेंट्स को जिसने आना है वो आ जाए, ताकि फिर हम क्लास स्टार्ट करें। अभी तक वो आ ही रहे हैं कुछ, तो इसलिए।
वालेकुम सलाम सर, आप कैसे हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, let's revise back thing जो हमने पहले पढ़ी थी वो थोड़ी सी रिवाइज करते हैं। हमने लास्ट लेक्चर में क्या पढ़ा था? अच्छा, आप में से कौन बताएगा कि लास्ट में हमने क्या पढ़ा था?
नेविगेशन बार पड़ा था।
क्या पढ़ा?
Navigation bar.
चलो ठीक है, अब किया मैं। कोई खुद नहीं बोल रहा, इसका खुद ही पूछना पड़ेगा आप याद है। अच्छा लुकमान, आप बताओ लास्ट लेक्चर में क्या पढ़ा था?
सर हमने वो ऐड किए थे, वो फॉर्म जो है वो अनदर कंटेक्ट अस ऊपर एक से एक तरफ एक से अनदर जाए और एक से दूसरे तक जाने के लिए, और फिर हमने उसमें स्टाइल रंग ऐड किए थे।
हाँ बिल्कुल। अच्छा, उसके बाद अरीबा, अरीबा आप बताओ कि हमने CSS की कितनी टाइप्स पढ़ी थी कल लास्ट लेक्चर में? I mean मेरी आवाज़ अब ठीक है पहले से?
हाँ सर, आपकी आवाज़ ठीक आ रही है।
चलें ठीक है। अच्छा हाँ ज़ैनब आप बताओ कितनी टाइप्स पढ़ी थी?
सर हमने CSS की तीन टाइप्स पढ़ी थी, एक्सटर्नल, इंटरनल और इनलाइन। सही है?
That's great. हाँ बिल्कुल ठीक बताया आपने। अच्छा अब आज ना हम एक्सटर्नल CSS के थ्रू styling सीखेंगे, काफ़ी सारी styling सीखेंगे। जैसे मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि जो CSS है वो टोटली ना ऑर्डर बेस्ड थिंग है, मतलब आपने सिर्फ हुक्म देना है कि आप इसको बैकग्राउंड पे ये इमेज लगा दो, इसके कलर रेड कर दो, इसकी थोड़ी सी एनिमेशन को बाउंस कर दो, ये कर दो वगैरह वगैरह, ठीक है। तो सिर्फ थोड़ा बहुत ही, इतना ज़्यादा वो है नहीं है। बाद में इतनी डीप CSS कोई सीखता नहीं है, सारे के सारे फ्रेमवर्क्स पे चले जाते हैं, बूटस्ट्रैप सीख लिया या टेलविंड सीख लिया या इस तरह, ठीक है। तो आज हम थोड़ा काम डिटेल CSS के ऊपर, ठीक है। जहाँ पर आपको समझ ना आ रही हो वहाँ पर आप लोगों ने ना मुझे बता देना कि सर इसकी सॉरी है उसकी समझ नहीं आ रही, मैं आपको बताऊँगा, आपके मसले सॉल्व करना, ठीक है। अभी मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर करता हूँ ताकि आप लोग देख सकें।
I hope मेरी स्क्रीन विजिबल होगी, तो मैं खोलता हूँ कोड ताकि, अच्छा मैंने ना सारे लेक्चर्स अपलोड कर दिए हैं यूट्यूब के ऊपर, अगर किसी को देखने हो तो वहाँ से देख सकता है लाजमी जाकर, ठीक है। मैं दोबारा से अपना कोड खोल लेता हूँ, वही पहले वाला जो हमने किया था, और आज हम ना कुछ न्यू चीज़ें सीखेंगे CSS के अंदर। आज हमने मेन styling पढ़नी है। styling कौन कौन सी करनी है हमने आज, Margins करने हैं, पैडिंग्स करनी है, और उसके अलावा आज हमने एक अच्छी सी नेविगेशन बार बनानी है। पहले तो हमने वैसे ही बनाई थी ना, जो दूसरा कॉन्सेप्ट है लाइक ग्रिड सिस्टम वाला, वो हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वो थोड़ा सा एडवांस लेवल है, वो हमें थोड़ा सा टाइम। स्क्रीन नज़र आ रही है, इसमें कोड लिखा नज़र आ रहा है ठीक से, या मैं जूम कर देता हूँ, बल्कि मैं ऐसे करता हूँ, ठीक है। मैं एक न्यू फाइल बना लेता हूँ, फाइल का नाम रखते हैं class6.html, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले मैंने ये जो फाइल बनाई है कि मैं सिंपली क्या कहते हैं, आज के दिन मैंने तो एक नेविगेशन बार बनानी है जो हमने पहले भी बनाई हुई, बट हमें इससे ना एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फाइल्स नहीं बनाएंगे, हम सिर्फ ये बनाएंगे कि styling करनी है ना हमने, हम फंक्शनैलिटी करेंगे, हम सिर्फ होम लिखेंगे, वो कॉन्टैक्टर्स लिखेंगे, ये सब लिखेंगे, बट वो एक्चुअली वर्क करेंगे, ठीक है, ताकि सिर्फ ना वहीं पर रहे, क्या कहते हैं, सिर्फ हम फोकस कर सकें, नहीं तो फंक्शनैलिटी हमने कल की थी ना लास्ट लेक्चर में। तो फिर मैं ऐसा करता हूँ, सिंपल मैंने एक फ़ाइल बनाई, सिंपल मैंने डॉक्यूमेंट ऐड कर दिया। अच्छा, अब यहाँ पर हमने काम करना है मेन्यू का, मेन्यू यानी कि नेविगेशन बार का। तो मैं क्या करूँगा, या तो मैं दो काम कर सकता हूँ, मैं लिस्ट बना लूँ या मैं सिंपल एंग टैग यूज़ कर लूँ बार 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 बार, ठीक है। मैंने ए टैग लगाया, एक अगर मुझे जितने ज़्यादा ए टैग या कोई भी टैग जितनी ज़्यादा दफ़ा चाहिए होगा ना, मैं उसके साथ मल्टीप्लाई करके मल्टीप्लाई साइन लगाकर उतने नंबर लिखूंगा ना तो वो उतने टैग्स बन जाएंगे, ठीक है। देख रहे हैं आप, उतने टैग्स बन गए। पहला है मैं इसको मैं कह देता हूँ होम, दूसरा है कहते हैं मैं दोबारा से बना लेता हूँ a tag home, control D press करते हैं, सर्विसेज, पोर्टफोलियो, कॉन्टैक्टर्स और ठीक है, ये मैंने कुछ बना लिया। अब चेक करते हैं इस तरह नजर आया ये। अच्छा, सबसे पहले मैंने आप लोगों को एक चीज़ बताई थी, हमने पहले क्या मार्जिन बेसिकली क्या, मार्जिन padding के लिए ना आप पहले एक प्रॉपर्टी समझनी है, वो है बॉर्डर। क्या होता है? बॉर्डर मतलब एक एलिमेंट जितनी जितनी बाउंड्री है वहाँ पर आउटलाइन से हो जाएगी, ठीक है। जाहिर बात है हर चीज़ की कोई ना कोई एक होती है बाउंड्री, ठीक है। अच्छा, ऐसा करता हूँ इसी स्टाइल के अंदर ना जो ये वाली स्टाइल है इसी के अंदर सब कुछ कर देता हूँ वो वाला मैं ख़त्म कर। सबसे पहले क्या करूँ, टैग सेलेक्ट करूँ और उसके गिर्द बॉर्डर बना दो, ठीक है, बॉर्डर कर दो। अब बॉर्डर भी आगे अगर दो कितना चौड़ा होना चाहिए उसकी, मतलब होनी चाहिए, तो उसकी पिक्सल रखें, 2 पिक्सल रखें, जितनी रखें। मैं ऐसा करता हूँ रख लेता हूँ 2 पिक्सल, ठीक है, उसकी 2 पिक्सल। आगे ये आना कि इसका कलर आना हमने कलर ब्लैक, ठीक है। अब ब्लैक कौन सा ब्लैक, या तो ब्लैक सॉलिड होगा या फिर होगा या मतलब समथिंग इस तरह करके मैं तो सॉलिड, ठीक है। तो है कि बॉर्डर का कलर ब्लैक होगा और लाइन सॉलिड होगी। सॉलिड से मुराद ये है कि ये लाइन डॉटेड नहीं होगी, कहीं से चेंज नहीं हो रही होगी, थोड़ी राउंडेड इस तरह नहीं होगी। अब देखिए मैंने लाइन लिखी है यहाँ पर और यहाँ पर इम्प्लीमेंट नहीं हो रही। कोई बता सकता क्यों नहीं हो रही, क्या इशू है इस कोड के अंदर? पहले पहले तो बड़े हैंड रेस करते थे सारे के सारे।
सर ये HTML
जी बोलो लुकमान,
और HTML और बॉडी वाला टैग जो है ना वो नहीं लिखे आपने।
क्या नहीं लिखा?
HTML tag body tag.
वो तो हमने लिखे हैं सारे के सारे। ये देखिए HTML body tag, ये तो CSS की, कौन बताएगा? और मैंने ये कहा है कि मैंने देखिए सेलेक्ट किया है, उसके ऊपर styling अप्लाई की है, ठीक है, बट एक्चुअली में वो स्टाइल लग रही है क्योंकि कितने सारे ये टैग्स हैं ना, ये देखें तो स्टाइलिंग यहाँ पर नहीं इम्प्लीमेंट हो रही, ये देखें खाली पड़ा है।
सर ये आपको उसके अंदर ये उसके साथ।
सर हमने
तो सिंपल
शो नहीं किया।
है एग्जैक्टली हमने लिंक नहीं की, ये तो एक ये फाइल styling की अलग से है और HTML की अलग से है, ठीक है। हमने तो बेसिकली इन्हें लिंक करेंगे तो styling इंप्लीमेंट होगी ना, ठीक है। तो मैं इसे पहले लिंक कर लेता हूँ ताकि जो जो मैं styling उसके अंदर करूँ वो ऑटोमेटिक इसके साथ लिंक रहे। मेरी आवाज़ अगर इशू आए ना तो मुझे फ़ौरन से बता दिया करो कि सर आपकी आवाज़ नहीं आ रही, ताकि ये ना मैं बोलता रहूँ और आप लोगों को मेरी आवाज़ ही ना आ रही हो। CSS अच्छा लिंक, अब style.css है ना, तो मतलब फिर फाइल लिंक हो गई इसका मतलब। अब देखते हैं आ गया बॉर्डर। अब क्योंकि 2 पिक्सल थोड़ा ज़्यादा मोटा लग रहा है, मैं इसे 1 पिक्सल कर लेता हूँ, ठीक है। हाँ थोड़ा पतला हो गया। अच्छा अब एक चीज़ मैं आपको समझानी है, वो होता है CSS box model. वो क्या चीज़ है अब मैं बताता हूँ आपको, वैसे खुल जाए सही। ये देखें, अब ये देखें, ये जो ये डार्क लाइन है ना, इसका मतलब है बॉर्डर। अब दो चीज़ें होती हैं, एक होती है Padding, एक होता है मार्जिन, ठीक है। जो होता है ना मार्जिन, वो होता है बॉर्डर के उस तरफ, मतलब कि बॉर्डर के पार। अगर मैं कहता हूँ ना इसका मार्जिन 50 पिक्सल कर दो, तो इसका मतलब ये है कि वो जो भी मार्जिन है ना हमारे टैग के मार्जिन से बाहर की तरफ 50 पिक्सल स्पेस फ्री कर देगा, ठीक है, मतलब खाली कर देगा, ताकि ना वो मुझे थोड़ा एरिया साफ साफ नजर आए। और अगर मैं लिखूँ Padding 50 पिक्सल कर दो, इसका मतलब ये है कि हमारे टेक्स्ट और हमारे बॉर्डर के दरमियान वो ना 50 पिक्सल स्पेस क्रिएट कर देगा, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, ये देखो, अब जैसे जैसे हमारा ना टेक्स्ट जाना खत्म हो रहा है, फौरन साथ साथ ही बॉर्डर है, ठीक है। मैं चाहता हूँ ये थोड़ा ना गंदा सा लग रहा है, मैं इसके अंदर थोड़ी Padding ऐड करता हूँ। अब मैं क्या करूँगा, Padding कर दूंगा। Padding मैंने कितनी करनी है, मैं ऐसा करता हूँ 10 पिक्सल कर लेता हूँ। Padding 10 पिक्सल की, तो देखो फौरन से हो गया ना, मतलब आपके हमारे कंटेंट और बॉर्डर इसके दरमियान 10 पिक्सल की स्पेस एक्स्ट्रा ऐड हो गई है। ये समझ आई बात है कैसे हुआ?
जी सर, समझ आ।
चलो ठीक है। अच्छा नेक्स्ट, अब अगर मैंने कहना है कि मार्जिन, अब देखो मैं ये देखो जो ऊपर वाला लाइन है ना हमारे बॉर्डर की अपर लाइन, वो मुझे नज़र नहीं आ रही। क्यों नज़र नहीं आ रही? क्योंकि वो बिल्कुल ही साथ लगी हुई है उसके। मैं चाहता हूँ कि थोड़ी सी ना दूर दूर हो ताकि मुझे नज़र भी आए। और मैं ये भी चाहता हूँ कि जितने भी ये सारे हैं ना आपस में थोड़ी थोड़ी स्पेस के साथ हो। मैं ऐसा करता हूँ उसके अंदर ना थोड़ा मार्जिन ऐड कर देता हूँ, मार्जिन ऐड कर दो जी 10 पिक्सल, ठीक है। मार्जिन भी आ गया 10 पिक्सल का, ठीक है।
मार्जिन अगर मैं इंक्रीज़ करूँ, 20 पिक्सल करूँ या 30 पिक्सल करूँ तो क्या होता है भला? ठीक है। अब एक और चीज़ मैं ऐसा करता हूँ, जितने भी ये सारे के सारे हैं ना, ये 5-6, इसे मैं किसी एक स्पेसिफिक टैग के अंदर क्लोज कर देता हूँ ताकि मुझे पता हो कि ये नेविगेशन बार का टैग ये है। उसके लिए एक टैग यूज़ होता है नेव, ठीक है। तो अब आप देखिएगा अभी भी styling में कोई फ़र्क नहीं पड़ा क्योंकि हमने एंकर टैग सेलेक्ट किया हुआ है, हमने यहाँ पर क्या कहते हैं नेव टैग सेलेक्ट नहीं किया। अब मैं ऐसा करता हूँ, मैं नेव के अंदर जाता हूँ, मैं सेलेक्ट करता हूँ कि नेव के अंदर जाए वो, और नेव की मार्जिन जो है टॉप से, मार्जिन टॉप का मतलब होता है कि ऊपर वाला मार्जिन, ठीक है, ऊपर वाला मार्जिन कर दे 20 पिक्सल, ठीक। अब देखिए अब ऊपर से 20 पिक्सल स्पेस ऐड हो गई है अगर आप देखें तो, ठीक है। अगर मैं कहता हूँ नहीं 20 पिक्सल कम है, मुझे ना 50 पिक्सल स्पेस ऐड कर दो ऊपर से, ठीक है। तो ये देखो 50 पिक्सल स्पेस ऐड हो गई ऊपर से, ठीक है। ये समझ आई इतनी मार्जिन और पैडिंग्स का कॉन्सेप्ट समझ आया आप लोगों को? अगर इसमें कोई इशू है तो फ़ौरन से बताओ मुझे, ठीक है। ऑल राइट। अच्छा, इसके अंदर ना और बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं, हम आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे। मैं इस मार्जिन Padding थोड़ी सी कम कर देता हूँ ताकि थोड़ा साफ ही रहे। मैं बॉर्डर ख़त्म कर देता हूँ, बॉर्डर से मैं इसलिए लगाया था ताकि मैं आपको बता सकूँ कि ये क्या है। अच्छा, अब हमारे टेक्स्ट के नीचे खुद से अंडरलाइन आई हुई है, टेक्स्ट खुद से हमारा ब्लू हुआ है। मैं ऐसा करता हूँ टेक्स्ट को कर देता हूँ ब्लैक। टेक्स्ट किसके अंदर है? टेक्स्ट है एंकर टैग के अंदर, तो मैं किसको सेलेक्ट करूँगा? एंकर टैग को। मैं करूँगा कलर ब्लैक, मैंने कर दिया कलर ब्लैक, ठीक। अब सारा कलर ब्लैक हो गया। अब देखिएगा एक ना एक प्रॉपर्टी थी टेक्स्ट डेकोरेशन की, आप सबने ना ये प्रॉपर्टीज ज़हन में रखनी है आहिस्ता आहिस्ता, ठीक है। टेक्स्ट डेकोरेशन मतलब कि टेक्स्ट डेकोरेशन का मतलब है अगर अंडरलाइन हुआ हुआ टेक्स्ट, अगर बोल्ड हुआ हुआ या इटैलिक हुआ हुआ या कुछ भी टेक्स्ट के ऊपर डेकोरेशन हुई हुई है, वो खत्म करनी है हमने, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, एक होता है टेक्स्ट डेकोरेशन, मैं इसे कर देता हूँ नन। नन का मतलब है कि टेक्स्ट डेकोरेशन ख़त्म कर दो। अब देखो जितनी भी टेक्स्ट के ऊपर डेकोरेशन हुई थी वो सारी की सारी ख़त्म हो गई है, आप देख रहे होंगे, ठीक है। पहले अंडरलाइन था या कुछ और था, सब कुछ ख़त्म हो गया, ठीक। अब दूसरी बात ये, अब आती है टेक्स्ट अलाइनमेंट, ठीक है। अब जो नेविगेशन बार है, अब मैं इसके पीछे ना एक Background Color ऐड कर दूँ ताकि पता चले कि आपको इसका टोटल एरिया कितना है, ठीक है। मैं Background Color कर देता हूँ, मैं इसके पीछे ऐड कर देता हूँ थोड़ा सा ये वाला कर लेते हैं, ये बेस, ये देखो
सर आपकी आवाज़ सही नहीं आ रही।
पूरी की पूरी क्या।
आवाज़ नहीं आ रही सर आपकी सही, बहुत ज़्यादा कट कट के आ रही।
अच्छा अभी मेरी आवाज़ आ रही है आपको?
जी अब सही है, अब सही है।
चलो ठीक है। मैंने Background Color ऐड किया, उससे क्या चीज़ आ रही है हमें ना उसका प्रॉपर जो डिस्टेंस है, प्रॉपर जितनी भी उसकी वो पता चल गई। अब मैं जो जितना सेंटर में नेविगेशन बार मैं क्या होगा तो उसकी प्रॉपर्टी क्या कहलाए, क्योंकि टेक्स्ट है ना सारा।
सर आप कोई बात करने लगते हैं गाँव,
जी जी।
आप कोई बात करने लगते हैं तो आपकी आवाज़ कटना शुरू हो जाती है।
अच्छा ऐसा करते हैं, मैं फिर ना ज्वाइन करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरी आवाज़ ठीक आ रही है?
जी अब ठीक है।
चले बेहतर हो गया। अब देखें Background Color, टेक्स्ट अलाइन और बहुत सारे प्रॉपर्टीज होती हैं जो आप आहिस्ता आहिस्ता पढ़ते रहेंगे। ऑब्वियसली सारी सारी तो नहीं ना पढ़ेंगे हम, सारी सारी एक CSS expert भी नहीं पढ़ता। अब टेक्स्ट अलाइन क्या चाहिए मुझे? सेंटर चाहिए। अभी सेंटर पे आ गया, ठीक है। ये मतलब हम ऑर्डर दिए जा रहे हैं ना सिंपली, आप इसका टेक्स्ट अलाइन कर दो, टेक्स्ट ब्लैक कर दो, बैकग्राउंड ये कर दो, वो करो, जो वगैरह वगैरह करना है, ठीक है। अब नेविगेशन बार हमारी काफ़ी हद तक हो चुकी है, मतलब कि अब मैं सिंपली ये ख़त्म करूँगा यहाँ से, ठीक है। या अगर मैं ऐड भी करूँ इसे, चलिए फिर वक्त रहने देते हैं इसे बाद में। अब इसका मैं ऐसा करता हूँ, इसकी जो मार्जिन है वो थोड़ा कम कर देता हूँ, क्योंकि मार्जिन इतना ज़्यादा नहीं होता इन सब के अंदर। देखिए अब थोड़ी सी अच्छी लग रही है। अब मैं चाहता हूँ कि ना इस साइड पे हमारा एक लोगो भी नज़र आए, ठीक है, और बाकी टेक्स्ट इधर आ जाए। अब मैं क्या करूँगा, मैं कोई भी पिक्चर उठाऊँगा, उसको मैं एज अ लोगो डिक्लेयर करके यूज़ कर लूँगा। मेरे पास यहाँ पर कोई पिक्चर पड़ी है, मैं भी डाउनलोड के अंदर, ताकि मैं एज अ लोगो लगा लूँ। में होगी शायद ये चीज़, ये मस्जिद अल-अक्सा, ये लगा लेते हैं, ठीक। अब मैंने इमेज लगाई तो ऑब्वियसली ये एक अलग से टैग होता है, इमेज टैग, ठीक है। तो इसको इमेज SRC क्या है, सिंपल स्लैश इमेज टेक्स्ट है अक्सा, ठीक है। अब इमेज लग गई। ऑब्वियसली इतनी बड़ी इमेज हमें तो नहीं ना चाहिए इतनी बड़ी, हम इसे छोटा इमेज को कैसे करेंगे, इसे सेलेक्ट करेंगे यहाँ क्या यूज करेंगे, सिंपल इमेज लिखेंगे और आगे वो करने लगेंगे हम विड्थ हाइट वगैरह। इसकी विड्थ बनाता हूँ थिंग तो होगी इतनी, हाँ इतनी पिक्सल काफ़ी है। अच्छा अभी और चीज़ आप देख रहे होंगे, ये चीज़ और ये अलग था, ये ना बहुत नीचे से नजर आ रही है। हम ना इसको सेंटर भी कर सकते हैं। अब वो एक और प्रॉपर्टी होती है CSS की, उसे हम कहते हैं फ्लेक्स प्रॉपर्टी। वो मेन उसको समझने के लिए सारा छोटा मोटा काम करता है ये वगैरह वगैरह जितना। तो ये भी है। अब इमेज के अंदर मैं चाहता हूँ कि थोड़ा ज़्यादा मार्जिन आ जाए, क्योंकि थोड़ा मैंने इसको थोड़ा राइट साइड लेफ्ट साइड, इसके लिए मैं क्या करूँगा, मार्जिन राइट दूंगा, ठीक है। मार्जिन राइट दूंगा ना जब मैं इसे, तो इमेज के राइट साइड पे थोड़ा सा मार्जिन ऐड होता जाएगा, थोड़ा स्पेस ऐड होती जाएगी। या इमेज के कर लूँ या नेविगेशन बार, बल्कि इमेज को करते हैं। इसके अंदर मार्जिन लेफ्ट, हर को मार्जिन ऐड हो सकता है। मार्जिन अगर सिंपल मार्जिन लिखेंगे तो चारों तरफ होगा, अगर margin top bottom left right मतलब उधर उधर उतना उतना हो जाएगा। ठीक है, मैं ऐसा करता हूँ यहाँ पर 50 पिक्सल्स ऐड कर देता हूँ। तो मार्जिन लेफ्ट नहीं, मार्जिन राइट करना मैंने, मार्जिन राइट किया तो 50 पिक्सल ही अवे हो गया इससे।
सर जी, मार्जिन मार्जिन राइट लेना है सर।
हाँ, शुक्रिया, मुझे <laughs> समझ लग गई बाद में, मैंने गलती से मार्जिन लेफ्ट। अब मैं क्योंकि 50 पिक्सल कम है तो मैं ऐसा करता हूँ इसे 100 कर लेता हूँ ताकि थोड़ा ज़्यादा हो जाए। अब देखें ये लेफ्ट साइड को आई जा रहा है। एक और चीज़ ये कि समटाइम्स ना इमेज जो होती है हमारी इमेज वो ना राउंडेड होती है, मतलब जो कोने हैं वो थोड़े शार्प नहीं होते, थोड़े थोड़े राउंड होते हैं ना, वो होता है बॉर्डर रेडियस। मतलब इस बॉर्डर का थोड़ा सा रेडियस लगा देंगे ना हम तो इमेज राउंड हो जाएगी। वो एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी कौन सी है, वो है बॉर्डर रेडियस। मैंने जैसे आपको बताया बॉर्डर रेडियस, बॉर्डर रेडियस जितने पिक्सल आप ऐड करते रहेंगे उतना थोड़ा सा उतना उतना गोल होता जाएगा इमेज आपकी। देखो थोड़ी सी गोल होगी ना, मैंने 10 पिक्सल ऐड किया थोड़ी गोल हो गई। अगर मैं यहाँ पे 20 पिक्सल करता हूँ तो थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी, देखो थोड़ी ज़्यादा होगी। अगर मैं 30 पिक्सल करता हूँ तो थोड़ी और ज़्यादा हो जाएगी। ठीक है, अब टोटली राउंड हो गई है। तो यानी कि थोड़ा बहुत आपको इसका भी मेरे ख्याल में समझ आ गई होगी, क्योंकि बहुत ईजी सी चीज़ें हैं ये सारी की सारी।
जी सर, इजी है आगे।
अच्छा, अब ये मैंने जो पढ़ाया उसे रिकैप कौन देगा कि हमने क्या किया अभी बैठे बैठे, मार्जिन और Padding के दरमियान डिफरेंस कौन बताएगा? बल्कि मैं खुद ही पूछता हूँ। अज़बा आ रही है? No.
Yes sir.
तो आप बताओ मार्जिन और Padding में क्या डिफरेंस है?
सर मार्जिन जो है वो बॉर्डर के बाहर का जो हमारे पास डिस्टेंस होता है I think, और Padding जो है वो टेक्स्ट से लेकर बॉर्डर तक जो डिस्टेंस है।
Yes, very good very good, बहुत अच्छा बताया आपने। अच्छा, टोटल फिल वक्त हमने यही पढ़ा। अब नेक्स्ट हमने क्या करना है, हमारा नेविगेशन बार वाला प्रोसेस काफ़ी हद तक कंप्लीट हो चुका है। अब देखें, अब ना एक एक्स्ट्रा प्रॉपर्टीज होती है उसको कहते हैं हवर। हवर मतलब कि जैसे ही मैं इसके ऊपर कुछ लेकर आऊँगा, मतलब माउस ऊपर करूँगा, हवर करूँगा, तो वो हवर के ऊपर कुछ प्रॉपर्टीज़ हम लगा सकते हैं। ठीक है, हवर का सबको आइडिया नहीं कि हवर क्या होता है। हवर ओवर मतलब कि जैसे ही किसी चीज़ के ऊपर आए, माउस सिर्फ रखें, क्लिक ना करें, ठीक है, उसे हम हवर कहते हैं। ठीक है, अब हवर के ऊपर हम अलग से प्रॉपर्टीज़ लगा सकते हैं।
एलिमेंट सेलेक्ट करना तो आ गया ना सबको कि एलिमेंट्स क्या होते हैं, इन्हें सेलेक्ट कैसे करना है। अब मैं एक टैग को एलिमेंट कह रहा हूँ, ठीक है। इसमें ये नहीं कि टैग और चीज़ एलिमेंट और चीज़ है, मैं फिलहाल टैग को एलिमेंट ही कह रहा हूँ। तो अब इमेज है, इमेज नहीं बल्कि मैं एंकर टैग को पकड़ता हूँ, ए टैग जो है, ठीक है। अब हम जैसे हमने ए टैग पकड़ लिया ना, सिंपल सेलेक्ट कर लिया हमने, पहले भी ऐसे ही सेलेक्ट करते थे, मगर अब जब क्योंकि हमने होवर प्रॉपर्टीज इसकी लगानी है, तो मैं कॉलन ऐड करके यहाँ पर होवर लिखूंगा, ठीक है। कॉलन ऐड करके होवर लिखा। अब मैं यहाँ पर जो प्रॉपर्टीज लिखूंगा, जो भी स्टाइलिंग लिखूंगा, वो तब इंप्लीमेंट होगी जब मेरा माउस उसके ऊपर जाएगा, ठीक है। जब मेरा माउस सिंपल होवर करेगा उसके ऊपर आके। अगर मैं यहाँ पर आके इसका कलर जो है वो कलर मैं कर देता हूँ, ऐसे करते हैं, कलर कर देते हैं पिंक कर देते हैं, ठीक है। देखिए अब जैसे ही इस किसी के भी ऊपर माउस जाएगा मेरा, तो कलर क्या हो जाएगा, पिंक हो जाएगा। ये होवर प्रॉपर्टीज़ होती हैं। और मैं ऐसा करता हूँ, कलर पिंक मुझे नज़र ठीक से नहीं आ रहा, तो मैं इसे ना, इसे मैं कुछ और कलर कर देता हूँ। कलर कौन कौन से अवेलेबल मेरे पास भला, यहाँ पर काफ़ी सारे हैं। मैं ये वाला कैरेट ब्लू कर देता हूँ, ठीक है। ये करने के बाद मैं ऐसा करता हूँ, फ़ॉन्ट को भी चेंज कर देता हूँ। फ़ॉन्ट वेट को मैं कर देता हूँ। फ़ॉन्ट वेट का मतलब होता है कि ये कितना मोटा लिखा जाएगा, कितना बोल्ड लिखा जाएगा, ठीक है। ये जैसे जाऊँगा इस पर फ़ॉन्ट वेट देख, फ़ॉन्ट भी साथ मोटा हो गया, 800% बोल्ड वो हो गया, बोल्ड हो गया फ़ॉन्ट। इसका वेट मतलब 800 वेट कर दिया। वैसे नॉर्मली 100 होता है, तो अगर हमने पतला करना है, फ़ॉन्ट थिन करना है तो कम आई जाए, अगर फ़ॉन्ट आपने बोल्ड करना है तो ज़्यादा लिख करिए जितना आपने करना है। हमने आज क्या पढ़ा, मार्जिन पढ़ा, Padding पढ़ा, टेक्स्ट डेकोरेशन पढ़ा, टेक्स्ट अलाइन पढ़ा। अब टेक्स्ट अलाइनमेंट जो होती है ना वो दो तीन तरह की होती है। जिस तरह सेंटर कर लिया ना हमने, अगर टेक्स्ट लाइन सेंटर है तो और भी बहुत सारी है, आपने बाकी सारी ट्राई करनी है। सेंटर कर ली है, एंड कर ली, जस्टिफाई, लेफ्ट, राइट। मैं लेफ्ट करूँ अगर तो सब कुछ लेफ्ट साइड पे आ जाएगा, ठीक है। तो इतना कुछ ख़ास ये मतलब मुश्किल काम नहीं है। फिर वक्त कलर करना, टेक्स्ट करना, टेक्स्ट डेकोरेशन करना, मार्जिन, Padding, ये ना बहुत बेसिक्स चीज़ें हैं। आज हम तकरीबन ये सारा कवर कर लेंगे ताकि हम नेक्स्ट ना कल की क्लास में एक अच्छी सी प्रॉपर्टी, अच्छी सी क्या कहते हैं कर सकें, CSS कर सकें कंप्लीट, ताकि हम नेक्स्ट डे ना एक प्रोजेक्ट भी स्टार्ट करें, हमने बनाना भी है कुछ, ठीक है। तो नेविगेशन बार हमारी आज की कंप्लीट हो गई है। तो मैं आपको बताता हूँ कि हमने नेक्स्ट क्या करना है। अच्छा, नेक्स्ट जो है ना वो बैकग्राउंड है, Background color. Background color हमने तो लगा लिया, मगर अब हमें ना बैकग्राउंड इमेज भी लगानी आनी चाहिए, ठीक है। हाइट्स और विड्थ, इसके कॉन्सेप्ट सीखने हमने अभी। लाइक जैसे मैं आपको बताऊं कि मैं ना ऐसा करता हूँ, इसे फिल वक्त कर देता हूँ कमेंट आउट, एक न्यू चीज़ स्टार्ट करते हैं। कमेंट आउट का मतलब ये होता है कि ये नज़र नहीं आएगी, बस वैसे एग्जिस्ट कर रही होगी बट ये यूज़ नहीं हो रही होगी, ये आप सबको क्लियरली पता है। सो मैं नेक्स्ट करता हूँ, मैं सिंपल एक हेडिंग लिखता हूँ, ठीक है। मैं H1 लिखता हूँ और लिखता हूँ welcome to अल अक्सा, ठीक है। तो मैंने लिख दिया हेडिंग। हेडिंग लिखी तो ये आपको ऑब्वियसली सिंपल बड़ी सी हेडिंग नज़र आ रही होगी वहाँ पर। चेक तो करें जाके, हम यहाँ पर थे, देखो welcome to अल अक्सा आ गया। अब अगर मैंने इसे सेंटर में लेके आना है तो मैं क्या करूँगा, मैं सिंपली क्या करूँगा, टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर दूँगा, ठीक है। अब टेक्स्ट अलाइन सेंटर करने के लिए वो ये तो बताना पड़ेगा कि किसका टेक्स्ट अलाइन सेंटर करूँ मैं, तो ऑब्वियसली मुझे वो भी बताना पड़ेगा। ऐसा करता हूँ मैं ये सब कुछ नीचे ले जाता हूँ ताकि मुझे मुश्किल ना हो दोबारा इन्हें लिखने में। मैंने H1 select किया और मैंने कर दिया टेक्स्ट अलाइन सेंटर, अभी सेंटर में आ गया अलग से। अब मैं इसकी बैकग्राउंड पे एक इमेज ऐड करूँगा, ठीक है। बैकग्राउंड पे मैं एक इमेज ऐड करूँगा, मैं इमेज डाउनलोड कर लेता हूँ यहाँ से, जैसे ये इमेज देख लेते हैं, ये काफ़ी अच्छी इमेज लग रही है मुझे। सेव इमेज एज, ठीक है। इसे मैं लगा लेता हूँ बैकग्राउंड पर, क्योंकि यहाँ पर हूँ ना, इधर ही रहता हूँ मैं। बैकग्राउंड पर लगाने के लिए ना सिंपल, अच्छा वहाँ से कॉपी पेस्ट भी कर लूँ ताकि ईजीनेस रहे मुझे, मैं बाद में ढूंढता ना फिरूँ। अच्छा मैं इसमें इमेज लिया है, मुझे यहाँ पे नज़र आ जाएगी, देखिए अक्सा इमेज आ गई है। अच्छा वही ये बैकग्राउंड इमेज कैसे लगानी है, सिंपल लिख देना बैकग्राउंड बैकग्राउंड लिखा आपने तो आपको जितनी भी अवेलेबल चीज़ें वो सारी की सारी नज़र आ जाएंगी। Background Color हो सकता है, बैकग्राउंड हो सकती है, बैकग्राउंड इमेज लिखा मैंने यहाँ पर। अब यहाँ पर मुझे क्या लेना है, URL, मतलब उस इमेज का एड्रेस बताना है। उसके लिए मैं क्या करूँगा, URL। URL के अंदर क्या करना है, हमने सिंपल वही उसका एड्रेस दे देना कि कैसे कहाँ पड़ी हुई है, यहाँ पड़ी हुई है। मैं क्या अल अक्सा की जगह मैं अक्सा सेलेक्ट करूँगा, सिंपल बैकग्राउंड इमेज और उसका URL, ठीक है। मैं गया और मैं चेक की कैसी नज़र आ रही है भला। मेरा लैपटॉप काफ़ी स्लो हो गया, I don't know why.
Sir बहुत अच्छी लग रही है।
<laughs> देखिए कि बैकग्राउंड इमेज हम सेलेक्ट कर रहे थे ना, उस तरह की नज़र नहीं आ रही है हमें। वो जितनी जितनी टैग की हाइट है, जितनी जितनी उस टैग की विड्थ है, उतनी इतनी नज़र आ रही है बस, है ना। देखो यहाँ थोड़ी सी ये गुंबद नज़र, क्या कहते हैं वो मीनार का, मे बी गुंबद, मीनार का ऊपर वाला हिस्सा या मे बी गुंबद का ऊपर वाला हिस्सा नज़र आ रहा है और आसमान नज़र आ रहा है। हमें एग्जैक्टली जो हम चाह रहे थे वो नज़र नहीं आ रहा। अब हमें वो देखने के लिए जो हम चाहते हैं, हमें इसकी हाइट बढ़ानी पड़ेगी, है ना। हाइट बढ़ाने के लिए मैं क्या करता हूँ, हाइट बढ़ाने के लिए हाइट का वो होता है फार्मूला, सिंपल फार्मूला नहीं सॉरी प्रॉपर्टी, वो क्या होती है हाइट, मैं कहता हूँ 100% कर दो। भी हाइट पिक्सल्स में भी होती है, परसेंटेज में भी होती है, PIC में भी होती है, बहुत सारी चीज़ों में होती है। मैं 100% यूज़ किया ताकि हाइट उसकी 100% हो जाए। अब 100% हाइट की है तो इसने 100% जितनी की हाइट 100% कर दी। क्योंकि मुझे इसकी हाइट बढ़ानी तो मैं इसको VH से मुराद है कि एक स्क्रीन जितनी हाइट, जितनी एक स्क्रीन होती है ना आपकी, उतनी हाइट, ठीक है। 100% जब उसे मैंने कहा, वो उसने टैग की जितनी 100% स्पेस थी वो सारी की सारी यूज़ की, जबकि मैं ऐसा नहीं चाहता था। VH का मतलब होता है वर्टिकल हाइट, ठीक है। अब अगर 100 VH लिखेंगे इसका मतलब है कि एक स्क्रीन की जितनी वर्टिकल हाइट होती है वो ले। अब देखिए मैंने तो इधर एक ही इमेज लगाई थी, 3-4 आ गई हैं। 3-4 इसलिए आई हैं क्योंकि इस जो इमेज है इसकी रेजोल्यूशन ज़्यादा नहीं है, ठीक है। अब ये जितनी जगह पर आ गई आ गई, बाकी जगह खाली हो रही थी, वो दोबारा दोबारा रिपीट होने लग पड़ी। तो उसके लिए कुछ और प्रॉपर्टीज़ होती हैं, लाइक बैकग्राउंड फिक्स्ड, ये आ गया।
और ऐसा करते हैं नो रिपीट करते हैं, बैकग्राउंड नो रिपीट, ये होती है बैकग्राउंड नो रिपीट। जब नो रिपीट करेंगे तो जो इमेज होगी वो रिपीट नहीं होगी, वो सिंगल वही रहेगी, ठीक है। सॉरी बैकग्राउंड इमेज नहीं यहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा बैकग्राउंड अटैचमेंट मेरे ख्याल में, बैकग्राउंड रिपीट। ये रिफ्रेश नहीं हो रही।
Background repeat no repeat आएगा sir.
See, thank you Azizullah. अच्छा, बैकग्राउंड रिपीट नो रिपीट हो गई। अब जितनी खाली जगह है ना वो ऐसे ही रहेगी। मुझे इसको क्या करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने सारी की सारी, मैं चाहता हूँ जितनी इसकी जगह है वो सारी ले, तो उसके लिए होती है बैकग्राउंड कवर, मतलब कि जो बैकग्राउंड अटैचमेंट है उसे हमने कवर करना होता है, ठीक है, ताकि वो जितनी भी जगह सारी की सारी ले। अब चूंकि इतनी सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, आपके ज़हन में भी नहीं रहेंगी, मेरे ज़हन में भी नहीं रहती, ये जैसे हम देखते हैं तो हमें नज़र आ जाती हैं। Not background attachment, it's background size I guess. देखें जो बैकग्राउंड साइज को मैंने जैसे कवर किया, अभी कुछ प्रॉपर्टीज हैं जो बैकग्राउंड की हमने पढ़ी हैं। Background image, background colour तो हमने की थी सिंपल, ठीक है। Background repeat no repeat, background size cover करना है, और जो नीचे हमने किया है ये टेक्स्ट वाली जितनी पढ़ी हैं चीज़ें, ये हमने तकरीबन 2-3 चीज़ें पढ़ी हैं आज की, जो आपने अच्छी तरह से इनको कवर करना है, अच्छी तरह से इन्हें क्या कहते हैं रिवाइज़ करना है, इनकी प्रैक्टिस करनी है, ताकि हम नेक्स्ट क्लास में अच्छी तरह से प्रोजेक्ट जो स्टार्ट करना है वो कर सकें, ठीक है। पोजीशंस का कॉन्सेप्ट हम कल पढ़ेंगे, क्योंकि पोजीशन का कॉन्सेप्ट बहुत बड़ा, बहुत लेंथी कॉन्सेप्ट होता है, बस हम एक ओवरव्यू ले लेंगे इसका कि हमने क्या करना है इसमें। और आज जो पढ़ा है उसमें किसी का तो कोई क्वेश्चन हो कि सर ये समझ नहीं आई या वो समझ नहीं आई, तो गो अहेड एंड आस्क।
अच्छा, लास्ट स्टेप दोबारा करें। लास्ट स्टेप कौन सा, मतलब आपको इमेज रिपीट जो हुई है वो नहीं समझ आई या क्या समझ नहीं आई?
वही सर जी जो आपने इमेज को मतलब चार इमेज को एक किया, फिर उसको पूरी स्क्रीन पे फैला दिया, बस वो।
अच्छा चलें, मैं ना ऐसा करता हूँ, ये दोनों प्रॉपर्टीज ख़त्म करता हूँ और दोबारा से आपको बताता हूँ। अब देखो पहले क्या थी, सबसे पहले, बल्कि मैं ये भी ख़त्म कर देता हूँ। सबसे पहले क्या थी,
हाँ सर, बस यहीं से।
बैकग्राउंड जो है वो आ गया welcome to Al-Aqsa. जितनी हमारी टैग, जितनी हमारी एलिमेंट की साइज़ था ना, उसकी स्पेस थी, उसकी विड्थ, उसकी हाइट जितनी थी, उसकी बैकग्राउंड पे आ गया वो इमेज, ठीक है। अब करना ये है, हम तो चाहते हैं कि थोड़ी स्क्रीन कवर करे, पूरी पूरी स्क्रीन हो, उसके सेंटर में लिखा है welcome to Al-Aqsa और उसके पीछे उसकी पिक्चर आ जाए, बैकग्राउंड में आ जाए। तो हमें क्या करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास क्या कहते हैं बैकग्राउंड साइज़ कम है, तो हम उसकी हाइट कम है तो उसकी हाइट बढ़ा लेते हैं, ठीक है। मैंने क्या किया, मैंने उसकी हाइट बढ़ा दी आगे, ठीक है। ये चूँकि इसमें ये कौन सी कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जिसमें एरर्स आएंगे या मसले आएंगे, तो मैंने क्या कर दिया 100 VH। VH का मतलब होता है वर्टिकल हाइट। 100 VH का मतलब है ये क्या कहते हैं यूनिट्स होते हैं हाइट्स और विड्थ्स के, वो ये कि क्या कहते हैं जितनी एक स्क्रीन होती है ना ऑलमोस्ट, तो उतनी साइज़ की विड्थ हाइट ले लेता है ये। तो जितनी स्क्रीन थी मेरे लैपटॉप की उसने उतनी ना हाइट कर दी, ठीक है। वैसे ये जो अगर इसको डीपली कोर में पढ़े ना, तो इसका मतलब ये नहीं होता कि जितनी एक स्क्रीन है उतनी हाइट ली है, ठीक है। तो ये एक एवरेज स्क्रीन की एवरेज होती है, उस हिसाब से हाइट रखी होती है उन्होंने। तो फिल वक्त मैं ये आपको ये बोल रहा हूँ, तो ये फिल वक्त तक ठीक है आपके लिए। जब आप आगे ब्रॉड लेवल पर पढ़ेंगे, इसे एक्सप्लोर करेंगे, तो आप लोग ये नहीं कहेंगे कि एक स्क्रीन की हाइट की 100 VH होती है, ऑलमोस्ट यही होती है, क्योंकि आप तब तक एडवांस स्टूडेंट्स हो चुके होंगे। अच्छा, हुआ ये अब कि मेरे टैग की हाइट बढ़ गई है। अब अभी सारी की सारी हाइट मेरे टैग की है, ठीक है। टैग मेरा 100 VH का हो गया, उसकी हाइट, तो उसकी हाइट कवर करने के लिए जितनी इमेजेस थी वो आ गई। अब इमेज का साइज़ छोटा था तो उसने सारी की सारी स्पेस कवर करने के लिए अपने आप को रिपीट कर लिया, ठीक है। उसने अपने आप को रिपीट कर लिया, सिंपल, क्योंकि उसने स्पेस सारी की सारी कवर करनी थी, हाइट कवर करनी थी, क्योंकि उसको कहा गया था कि बैकग्राउंड पे आना आपने। अब मैं चाहता हूँ कि मेरी इमेज रिपीट ना हो, बैकग्राउंड रिपीट ना हो, तो मैं क्या करूँगा, एक होती है बैकग्राउंड रिपीट की प्रॉपर्टी, बैकग्राउंड रिपीट की प्रॉपर्टी, और मैं लिखूंगा नो रिपीट, ठीक है। जब नो रिपीट लिखूंगा तो हमारी बैकग्राउंड रिपीट नहीं होगी। जब बैकग्राउंड रिपीट नहीं होगी तो एक ही बन जाएगी बस, जितनी इसकी हाइट वेट था वो तो वो वहाँ पर आके बाकी ख़त्म हो जाएगी, उतनी कंज्यूम करके बाकी छोड़ देगी, क्योंकि वो तो रिपीट होने का उसे ऑर्डर ही नहीं है। अब हम चाहते हैं कि नहीं, सारी की सारी स्पेस कवर करें। जब सारी की सारी स्पेस, सारी की सारी हाइट विड्थ कवर करे, तो हम उसके लिए एक और प्रॉपर्टी होती है, उसे कहते हैं बैकग्राउंड अटैचमेंट। ये जो हमारे बैकग्राउंड पे अटैचमेंट लगी हुई है, वो ऐसा करो, उसको हम कहते हैं कि जितनी भी स्क्रीन है वो कवर कर ले।
Background size.
सॉरी यहाँ पर मेरे ख्याल में।